नमस्कार, Rajasthan GK objectives part नब्बे। नौटंकी में नौ वाद्य यंत्रों का प्रयोग होता है। शहनाई सागवान की लकड़ी से निर्मित होती है और ये चिलम के आकार की होती है। देवजी या देवनारायण जी की फड़ सबसे पुरानी और सबसे लंबी फड़ है और इसमें जंतर वाद्य यंत्र का प्रयोग होता है। अलवर चित्रकला शैली जो कि जयपुर और दिल्ली शैली का मिश्रण है और स्वर्णयुग कहलाता है विनय सिंह का समय। राजस्थान की मरु भाषा मारवाड़ी, मौर्य काल में राजस्थान में प्राकृत भाषा प्रचलित थी। वीर सतसई रचना की भाषा मारवाड़ी, रेड रेड डायमंड धौलपुर को कहते हैं। देश की सबसे बड़ी तांबा उत्पादन खान झुंझुनू। कमांड क्षेत्र विकास कार्यक्रम केंद्र सरकार और विश्व बैंक का है। अपनी परियोजना चूरू और हनुमानगढ़ की है, जर्मनी की सहायता से चलाई गई है। जीवन धारा योजना सिंचाई कुओं का निर्माण है। मानसी वाकल परियोजना उदयपुर को पेयजल उपलब्ध कराती है। राजस्थान जयपुर में सर्वाधिक कुएं व नलकूपों से सिंचाई होती है। नहरों द्वारा सर्वाधिक सिंचाई गंगानगर में, तालाबों द्वारा सर्वाधिक सिंचाई भीलवाड़ा में, झरनों द्वारा सर्वाधिक सिंचाई बांसवाड़ा में। चंबल घाटी परियोजना राजस्थान और एमपी की संयुक्त परियोजना है, उन्नीस सौ तिरपन चौपन। वीणा की आकृति वाले किस वाद्य यंत्र का प्रयोग देवजी की फड़ गाते समय गुर्जरों के भोपे करते हैं? जंतर, सारंगी, लंगा जाति यूज करती है। जैसलमेर बाड़मेर के हैं ये। पाबूजी की फड़ थोड़ी जाती है भोपे। राजस्थान की सबसे लोकप्रिय फड़ है। रावण हत्ता वाद्य यंत्र का प्रयोग किया जाता है। चांदनी रात की संगोष्ठी के चित्रकार अमरचंद। किशनगढ़ शैली में कदम्ब वृक्ष की प्रधानता है। चारणों द्वारा प्रयुक्त राजस्थानी भाषा का साहित्यिक रूप डिंगल। भाटों द्वारा कौन सी भाषा ब्रज मिश्रित रूप में प्रचलित है? पिंगल। ग्रियर्सन ने राजस्थानी बोलियों का वर्गीकरण पांच प्रकार में किया। राजस्थान के धौलपुर के लाल पत्थर से दिल्ली के लाल किले का निर्माण हुआ। खेतड़ी सिंघाना तांबा उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। इसबगोल को स्थानीय भाषा में घोड़ा जीरा कहते हैं। ये सर्वाधिक जालोर में होता है और भारत के कुल उत्पादन का चालीस चालीस प्रतिशत जालोर से होता है। Kajri C A Z R I nineteen fifty nine में स्थापित किया गया था जोधपुर में। केंद्रीय शुष्क मरु क्षेत्र अनुसंधान संस्थान है ये और केंद्रीय शुष्क शुष्क क्षेत्र उद्यानिकी अनुसंधान केंद्र बीकानेर। परियोजना जिला आ जाता है। सोम कमला अम्बा परियोजना डूंगरपुर, सोम कागरदा परियोजना उदयपुर, परवन लिफ्ट परियोजना बारह। ग्रेनाइट व चूने से निर्मित बांध है जवाई बांध। धन्यवाद।